हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel I love student sumit kumar। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और साथ में दबाइए बेल आइकन। आज मैं आपके लिए बहुत सारे टॉपिक क्लियर करूंगा चुंबक के प्रति, जितने भी क्वेश्चन है फिजिक्स में मैं आपको सभी बताऊंगा, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट की सीरीज में बहुत सारी वीडियो अपलोड हो चुकी हैं, अगर अभी तक आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप उन्हें देख सकते हो। इसमें मैं आपको बताऊंगा चुंबक क्या होती है, चुंबक कितने प्रकार की होती है, प्राकृतिक चुंबक किसे कहते हैं, कृत्रिम चुंबक क्या होती है और ये चुंबक होती है इसका चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण किसे कहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती हैं। बहुत सारे टॉपिक क्लियर करेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए शुरू से आखिर तक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। देखिए चुंबक होती क्या है आखिर, आपने रियल लाइफ में भी देखा होगा चुंबक क्या होती है। जैसे कोई भी पदार्थ होता है, कोई भी वस्तु दूसरी वस्तु को जब वो आकर्षित कर लेती है तो उसमें कौन सा एक बल होता है, आकर्षण बल। आकर्षण बल होता है अपनी ओर वस्तुओं को आकर्षित करना, और प्रतिकर्षण बल होता है अपनी वस्तुओं को दूसरों मतलब प्रतिकर्षित करना, दूर भगाना। तो यहाँ पर चुंबक में आकर्षण प्रतिकर्षण दोनों का बल होता है, क्योंकि आपने कभी देखा होगा चुंबक छोटे-छोटे लोहे के टुकड़ों को आकर्षित कर लेता है। अगर एक ही चुंबक में दो पोल होते हैं, एन और एस, और उसका एक, एक सिरा जो होता है उत्तरी ध्रुव, एक होता है दक्षिणी ध्रुव। अगर उनको एन एन की तरफ लाते हैं तो वो क्या करती हैं, प्रतिकर्षित करती हैं। अगर एस एस लाते हैं तो वो प्रतिकर्षित करती हैं, और जब उनको पास में एन एस लेके आते हैं या एस एन तो वो आकर्षित कर देती हैं। इस तरीके से हम अभी हम सब कुछ एकदम क्लियर समझ जाएंगे। तो यहाँ से देखते हैं पहले चुंबक होती क्या है। वह पदार्थ जो स्वतंत्रता पूर्वक लटकाने पर सदैव उत्तर, उत्तर दक्षिण दिशा में स्थिर हो जाता है तथा जिसमें एक नेट चुंबकीय आघूर्ण होता है और वह लोहा, लोहायुक्त वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है, चुंबक कहलाता है, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा अगर हम किसी एक चुंबक को एक धागे से लटकाएंगे तो उसका एक सिरा उत्तरी ध्रुव की तरफ रहेगा और एक दक्षिणी ध्रुव की तरफ रहेगा, ठीक है। उसमें एक होता है, उसमें दो पोल होते हैं, एक होता है एन और एक होता है एस। साउथ मतलब दक्षिण, एन मतलब नॉर्थ मतलब उत्तर। तो उत्तरी ध्रुव रहता है एक तरफ उत्तरी ध्रुव उत्तर की ओर, दक्षिणी ध्रुव दक्षिण की ओर। अगर हम उसे स्वतंत्रता पूर्वक एक धागे से लटकाएंगे, ठीक है, एक चुंबक को आप करके देख सकते हैं प्रैक्टिकल, ठीक है। और चुंबक में एक गुण होता है, वो लोहे को अप, लोहे के छोटे-छोटे टुकड़ों को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो ये हमारा क्या कहलाता है, चुंबक कहलाता है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए चुंबक दो प्रकार का होता है। चुंबक होता है, इसके कितने मुख्य रूप होते हैं, दो प्रकार से। एक होता है प्राकृतिक चुंबक जिसे हम बोलते हैं नेचुरल मैग्नेट, उसके बाद एक होता है कृत्रिम चुंबक यानी आर्टिफिशियल मैग्नेट। तो सबसे पहले देखते हैं प्राकृतिक चुंबक क्या होता है।
उसके बाद देखते हैं मानव कृत्रिम चुंबक। प्राकृतिक चुंबक यानी नेचुरल मैग्नेट, इसमें क्या होता है, वह चुंबक जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, क्या कहलाता है, प्राकृतिक चुंबक कहला, कहलाता है, ठीक है। वह चुंबक जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाया जाता है प्राकृतिक चुंबक कहलाता है। और इस जैसे मैग्नेटाइट, ठीक है, मैग्नेटाइट एक उदाहरण है, कौन सी चुंबक है, प्राकृतिक चुंबक। इसका रूप व आकार अनिश्चित होता है, ठीक है, तथा चुंबकत्व बहुत प्रबल न होने के कारण इसे प्रायोगिक तथा वैज्ञानिक कार्यों के लिए प्रयुक्त नहीं कर सकते। अब आपको किस तरीके से याद रखना है कि प्राकृतिक चुंबक क्या होता है। देखिए, वह चुंबक जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। तो प्राकृतिक चुंबक में आपको पहली बात याद रखनी है <clears throat> कि वह चुंबक जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, प्राकृतिक चुंबक कहलाता है। जैसे उदाहरण है मैग्नेटाइट, ठीक है, मैग्नेटाइट। अब आपको इसका रूप आकार आपको याद रखना है कि इसका रूप व आकार कैसा होता है, अनिश्चित होता है तथा चुंबकत्व बहुत प्रबल न होने के कारण इसे प्रायोगिक यानी तथा वैज्ञानिक कार्यों के लिए प्रयुक्त नहीं कर सकते हैं। कौन से चुंबक को, प्राकृतिक चुंबक को। उदाहरण क्या है, मैग्नेटाइट। और ये कहाँ पाया जाता है, स्वतंत्र रूप से पाया जाता है, प्राकृतिक चुंबक कहलाता है, ठीक है। इस तरीके से आपको याद रखना है। इसके बाद देखते हैं कृत्रिम चुंबक क्या होती है। कृत्रिम चुंबक, इसमें क्या होता है, चुंबक जिन्हें कृत्रिम ढंग से बनाया जाता है, ठीक है, वे चुंबक जिन्हें कृत्रिम ढंग से यानी मानव के द्वारा बनाया जाता है, कृत्रिम चुंबक कहलाते हैं। ये अधिकांशतः लोहे, ठीक है, इस्पात, निकल के बनाए जाते हैं। इनका रूप तथा आकार निश्चित होता है। साधारणतः चुंबक शब्द कृत्रिम चुंबक के लिए ही प्रयुक्त किया जाता है, कृत्रिम चुंबक के लिए ही प्रयुक्त किया जाता है। जैसे छड़ चुंबक और नाल चुंबक, ये कैसे हैं, कृत्रिम चुंबक हैं। आपको याद रखना है नाल चुंबक और छड़ चुंबक, ठीक है। तो आपको इसकी परिभाषा किस तरीके से याद रखनी है मैं आपको अभी क्लियर करा दूंगा। देखिए, इसमें आपको बताना सिर्फ वे चुंबक यानी जो मानव के द्वारा बनाए जाते हैं, ठीक है, वे चुंबक जो मानव के द्वारा बनाए जाते हैं और उनका जो आकार होता है, इनका रूप और आकार वो कैसा होता है, निश्चित होता है, ठीक है। रूप और आकार कैसा होता है, निश्चित होता है, ठीक है। और इन्हें क्या कहते हैं, कृत्रिम ढंग से बनाया जाता है, कृत्रिम चुंबक कहलाते हैं। उदाहरण जैसे अधिकांश लोहे, लोहे, ठीक है, इस्पात, लोहे, इस्पात और निकिल। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है। कृत्रिम चुंबक लोहा, इस्पात, निकिल के बनाए जाते हैं। इनका रूप तथा आकार कैसा होता है, मैंने अभी आपको बताया, निश्चित होता है। ठीक है, साधारणतः चुंबक शब्द कृत्रिम शब्द के लिए ही प्रयुक्त किया जाता है, जैसे छड़ चुंबक और नाल चुंबक। ठीक है, इसी तरीके से आपको याद रखना है। इसकी तरी-, इसी तरीके से हम एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, जैसे आपने पढ़ा होगा चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण, ये क्या होता है? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। देखिए, चुंबकीय द्विध्रुव की ध्रुव सामर्थ्य स्मॉल एम एवं उसकी प्रभावकारी लंबाई टू एल के गुणनफल को चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। इसे एम यानी कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है? Capital M is equal to M into two L. इसका एसआई मात्रक यहाँ पर देखिए एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर या न्यूटन मीटर टेस्ला है। ठीक है, यह एक कैसी राशि है? सदिश राशि है, जिसकी दिशा दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर होती है। तो इसे आपको किस तरीके से याद रखना है, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर चुंबकीय द्विध्रुव दिया गया है एम, ठीक है, एम दिया गया है, तो एम यहाँ पर क्या है, उसकी ध्रुव सामर्थ्य है और उसकी जो लंबाई है वो है टू एल। इसी तरीके से आपने विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण भी पढ़ा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर टू एल और स्मॉल एम, तो इसके गुणनफल को हम क्या कहते हैं? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण। इसे किससे लिखते हैं? कैपिटल एम से लिखते हैं। तो आपको इसी तरीके से याद रखना है कि उसकी जो ध्रुव सामर्थ्य है स्मॉल एम, उसकी प्रभावकारी लंबाई टू एल के गुणनफल को हम क्या कहते हैं? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण कहते हैं। इसे कैपिटल एम से लिखते हैं। ठीक है, इसका मात्रक क्या है? एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर टू एल है लंबाई यानी मीटर स्क्वायर, तो यहाँ पर इसका ऐसा ही मात्रक हो जाएगा एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। और यहाँ पर दूसरा मात्रक हो जाएगा न्यूटन प्रति मीटर, न्यूटन मीटर प्रति टेस्ला। ठीक है, और ये कैसी राशि है? सदिश राशि है, जिसकी दिशा दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर होती है। अब यहाँ पर ये सदिश राशि है, इसका परिमाण भी है और इसकी दिशा भी है, दक्षिणी ध्रुव से उत्तरी ध्रुव की ओर होती है। तो यहाँ पर ये कैसी राशि है? सदिश राशि है। इसी तरीके से हम देखते हैं चुंबकीय क्षेत्र। चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? देखिए, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें किसी अन्य चुंबक पर बल अनुभव होता है चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। ठीक है, इसे चुंबकीय फ्लक्स घनत्व भी कहते हैं। इसका मात्रक क्या है? टेस्ला। आपको याद रखना चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या है? टेस्ला। और डेफिनेशन आपको किस तरीके से याद रखनी है कि ये कोई माना चुंबक है, ठीक है, चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें किसी अन्य चुंबक पर, जिसमें किसी अन्य चुंबक पर बल अनुभव होता है तो क्या कहलाता है? चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। और इसका मात्रक क्या है? टेस्ला है। उसके बाद देखिए चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती हैं।
चुंबकीय बल रेखाएं वे काल्पनिक रेखाएं जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा व्यक्त करती हैं। ठीक है, आपको किस तरीके से याद रखनी है, वे काल्पनिक रेखाएं जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा व्यक्त करती हैं चुंबकीय बल रेखाएं कहलाती हैं। उसके बाद चुंबकीय बल रेखाओं के निम्नलिखित गुण हैं, उनको देखते हैं। सबसे पहले चुंबकीय बल रेखाओं के किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती है। क्योंकि देखिए चुंबकीय बल रेखाओं जब किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा होती है, इस तरीके से चुंबक के जो इस तरीके से नॉर्थ से उत्तर की ओर जाती हैं, उनमें कोई भी स्पर्श रेखा खींची जाएगी वो क्या होगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करेगी। ठीक है, चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र बनाती हैं। जिस प्रकार मैंने भी आपको बताया, जैसे चुंबक है कोई, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, उसमें जो इस तरीके से नॉर्थ से साउथ की ओर जो होती हैं तो वो कैसे बंद बनाती हैं, वो एक बंद वक्र बनाती हैं और वो एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं। आपने देखा होगा इस तरीके से होती हैं, कभी एक दूसरे को वो नहीं काटती हैं। तो यही उसके गुण होते हैं कि चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र बनाती हैं, दो चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती हैं, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाएं समांतर होती हैं। ठीक है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में क्या होगा, चुंबकीय बल रेखाएं समांतर होती हैं। चुंबकीय बल रेखाएं उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं। शक्तिशाली क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाएं बल रेखाएं पास पास होती हैं। अब मैं अभी आपको क्लियर करा दूंगा, इनको देखिए यहाँ पर देखते हैं। ठीक है, चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती हैं, वे काल्पनिक रेखाएं होती हैं जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है, चुंबकीय क्षेत्र क्या बल रेखाएं क्या होती हैं, वे काल्पनिक रेखाएं होती हैं जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करती हैं। तो हम क्या कहेंगे, चुंबकीय बल रेखाएं कहते हैं। इनके गुण क्या हैं, चुंबकीय बल रेखाएं किसी बिंदु पर खींची गई स्पर्श रेखा उस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करेगी। अगर यहाँ पर कोई मैग्नेट है और यहाँ से तो चुंबकीय क्षेत्र की रेखाएं निकल रही हैं, ठीक है, और यहाँ पर जो भी कोई स्पर्श रेखा खींची जाएगी वो क्या व्यक्त करेगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करेगी। उसके बाद एक पॉइंट क्लियर हुआ, चुंबकीय बल रेखाएं बंद वक्र बनाती हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं वो कैसा बंध बनाती हैं, एक बंद वक्र, बंद वक्र बनाती हैं। ठीक है, और ये हमेशा चुंबकीय बल रेखाएं उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं। इधर एन है और इधर एस, तो इधर उत्तरी ध्रुव से हमेशा दक्षिणी ध्रुव की ओर प्रवेश करती हैं। ठीक है, इसके बाद देखते हैं एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाएं कैसी होती हैं, समांतर होती हैं और ये हमेशा किसी को एक दूसरे को काटती नहीं है। ठीक है, और ये उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती हैं। शक्तिशाली क्षेत्र में चुंबकीय बल रेखाएं बल रेखाएं कैसी होती हैं, पास पास होती हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको याद रखना है। और चुंबकीय क्षेत्र के मात, इसका चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक है वो क्या है, टेस्ला। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुविकल्पीय में पूछ लिया जाता है, तो इस तरीके से आपको याद रखना है। इसी तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट की सीरीज में और भी वीडियो आएंगी और बहुत सारी वीडियो अपलोड हो चुकी हैं। अगर अभी तक आपने वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया, आप उन्हें देख सकते हैं। और इसी तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.